हेलो गाइज मैं हूँ अकाश और मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल क्रिव एबी सी पर आपने बहुत बार सुना होगा कि हाइड्रोजन गेस बहुत हलकी होती है और हलकी होने के साथ-साथ वह बहुत ज्यादा जवलन चील होती है तो आज के वीडियो में हम क्या करेंगे कि हाइड्रोजन गेस बनाएंगे जिसे बनाने के लिए हमारे पास है यह पानी कर लेंगे और जब बहुत सारी हमारे पास इकटी हो जाएगी तो उसको आग लगाएंगे और देखेंगे कि किता बेंकर ब्लाश्ट होता है तो पहले हम क्या करते हैं कि इस फोइल पेपर को कुछ इस तरह करके पानी के अंदर डाल देते हैं को चाहँ है तो हमने हमारे फोइल पेपर को इस के अंदर डाल दिया है अब हम क्या करते कि काश्टिक सोड़े को इस बैलून के अंदर डालते हैं सब्सक्राद सब्सित काश्टिक सोड़ा डालें को सीघा कर देगे चलाएगा और हाइड्राज़न गेस बन जाएगी और जब बहुत बड़ा हो जाएगा तब हम इसे आग लगाएंगे और देखेंगे कि कितना बेंकर दमाका होता है तो हमने हमारे बैलून के अंदर काश्टिक सोडा डाल दिया है अब हम क्या करते कि इस बैलून को इस के उपर लगाते और हाइड्रोजन गेस बनाते आएजए आए पर लगाएंगे तो हमारे बेलून के अंदर अच्छे का सी हीड्रोजन गेट बर गई है अब हम क्या करते हैं कि इसको आग लगाते और देखते हैं कि किता बेंकर ब्लाश्ट होता है अगर आपको मारे वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें हम मिलते अगले वीडियो में